स्थानीय उप तहसील गोबरा नवापारा को अब अभनपुर तहसील क्षेत्र से अलग करके नया तहसील बनाया जा रहा है। पूर्ण तहसील का दर्जा मिलने के बाद इस तहसील के दायरे में आने वाले अंचल के किसानों व आम जनता को अभनपुर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस तहसील के लिए कार्यक्षेत्र का निर्धारण किए जाने के बाद राज्य के छत्तीसगढ़ राजपत्र में प्रकाशित किया गया है। बताया गया कि राजपत्र में प्रकाशन के 60 दिनों के भीतर इस संबंध में कोई भी आपत्ति या सुझाव लिखित रूप से सचिव राजस्व एवं आपदा प्रबंधन विभाग छत्तीसगढ़ के समक्ष प्रस्तुत किए जा सकते हैं। वहीं गोबरा नवापारा को पूर्ण तहसील से चारों दिशाओं की तहसीलों का उल्लेख भी किया गया है। इसमें बताया गया है कि गोबरा नवापारा तहसील की सीमा में उत्तर तहसील आरंग रायपुर, दक्षिण तहसील कुरूद धमतरी, पूर्व तहसील राजिम गरियाबंद और पश्चिम तहसील अभनपुर जिला रायपुर शामिल है। नए बनाए जा रहे गोबरा नवापारा तहसील में राजस्व निरीक्षक मंडल नवापारा के पटवारी हल्का नंबर 34, 35, 42, 44, 46, 47, 52 के कुल 17 ग्राम, राजस्व निरीक्षक मंडल पिपरौद के पटवारी हल्का नंबर 24, 37, 38, 39, 40, 41, 43 और 51 के कुल 15 गांव, राजस्व निरीक्षक मंडल तोरला के पटवारी हल्का क्रमांक 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 और 46 के कुल 22 गांव, इस प्रकार कुल 24 पटवारी हलके के 54 ग्राम शामिल हैं। इसमें निर्धारित दिवस के भीतर कोई दावा आपत्ति दर्ज नहीं कराई जाती तो गोबरा नवापारा पूर्ण रूप से तहसील का दर्जा प्राप्त कर लेगी। राजपत्र में गोबरा नवापारा को पूर्ण तहसील का दर्जा दिए जाने संबंधी बातों के प्रकाशन से बुधवार को यह नवापारा वासियों के लिए मुख्य चर्चा का विषय रहा। लोगों ने इसके लिए हर उस जिम्मेदार को धन्यवाद ज्ञापित किया जिनके प्रयासों से आज आसपास के सबसे बड़े व्यावसायिक केंद्र गोबरा नवापारा को पूर्ण तहसील का दर्जा मिलने वाला है। गोबरा नवापारा के पूर्ण तहसील बनने से अंचल व नगर के लोगों को राजस्व परिपत्र चार बटा छह के लिए अभनपुर का चक्कर नहीं काटना पड़ेगा, जिसे लेकर नगर वासियों में काफी उत्साह है। DNX TV के लिए गोबरा नवापारा से विश्वेश्वर हिरवानी की रिपोर्ट।